सो हाई गाइस तो मित्रों और मित्रानियों इकतीस मई के दिन आप लोग को मैजिक क्यूब स्टोर के अंदर बहुत सारे न्यू बंडल्स देखने को मिलने वाले हैं। यानी कि जैसे आप लोग गेम को अपग्रेड कर लोगे और ओपन करोगे तो आपको मैजिक क्यूब स्टोर के अंदर देखने को मिलने वाले हैं बहुत सारे न्यू बंडल्स।
ऐसा लग रहा है दिल गार्डन गार्डन हो रहा है।
अगर काउंटिंग किया जाए तो भाई लगभग 18 से 20 बंडल आपको एक साथ में मैजिक क्यूब स्टोर के अंदर देखने को मिलने वाले हैं। उन सारे बंडल का आज मैं रिव्यू करा दूँगा। एंड इसके अलावा इस वीडियो के अंदर हम लोग बात कर लेंगे ओबी फोर्टी अपडेट स्पेशल होने वाले कुछ न्यू कमाल के चेंजेस के ऊपर, जिसमें कि आप लोग को नया वॉइस कमांड सुनने को मिलने वाले हैं। मतलब जो अपना वॉइस कमांड होता है एनिमी स्पॉटेड करके, उनके अंदर कुछ न्यू वॉइस कमांड को और ऐड किया जाएगा। तो आज वो सारे सुना दूँगा।
क्या बात है सर क्या बात है सर।
एंड साथ ही साथ में गाइस बात कर लेंगे अपकमिंग कुछ न्यू वेपन एडजस्टमेंट के बारे में। कुछ गन स्किन ऐसा है जिनके अंदर गरेना वालों ने चेंजेस किया है, किसको बढ़िया किया है, किसी को खराब किया है, तो आज ये भी मैं अपडेट के थ्रू कवर कर दूँगा। और तो और गाइस जो सोलो रिवाइवल सिस्टम है उसके ऊपर भी अपडेट्स आया है, तो आज ये भी कवर करने वाला हूँ क्योंकि वो भी एक चेंजेस के रूप में गिना जाएगा। वैसे हाँ सिर्फ इतना ही नहीं बल्कि वीडियो के अंदर मैं कुछ और न्यू इवेंट्स के ऊपर भी अपडेट देने वाला हूँ, सो आप लोग वीडियो को देखते रहिए बिल्कुल आखिर तक स्किप ना करके। तो सबसे पहले गाइस यहाँ पर हम बात करेंगे अपकमिंग कुछ गन स्किन एडजस्टमेंट के बारे में। आप लोगों को कुछ न्यू शॉटगन के अंदर, न्यू तो नहीं है वैसे जो पहले वाले शॉटगन है उन्हीं के अंदर आपको जो चेंजेस देखने को मिलने वाले हैं। बात करें पहला शॉटगन तो वो है अपना एम वन डबल एट सेवन का स्किन। अब गाइस को M one double eight seven game के अंदर यूज बहुत ज्यादा होता है एंड आपको मैंने पहले ही कंफर्म किया था जो गन स्किन गेम के अंदर ज्यादा यूज होता है गरेना वाले उसके अंदर चेंजेस करेंगे और उसको थोड़ा सा खराब करेंगे ताकि अपकमिंग टाइम पे कुछ और गन स्किन को भी गेम के अंदर यूज किया जाए। तो बात करें अपने एम वन डबल एट सेवन के अंदर क्या कुछ चेंजेस किया गया है। Basically M one double eight seven में आपको आगे से दस परसेंट रेंज कम मिलेगा, यानी कि सिंगल रेंज को माइनस किया गया है और साथ ही में और साथ ही में रिलोड स्पीड को दस परसेंट माइनस किया गया है। तो अब देखा जाए सिंगल रेंज आपको माइनस मिलेगा एंड साथ ही में सिंगल रिलोड स्पीड आपको जो है प्लस देखने को मिलने वाले है। देखो रिलोड स्पीड का गन स्किन गेम के अंदर ऑलरेडी बहुत से है एम वन डबल एट सेवन का, लेकिन आप लोग जानते हो सारे प्लेयर के पास एम वन डबल एट सेवन का कुछ बेहतरीन स्किन नहीं है, जिस कारण से इसके रेंज को माइनस करके रिलोड स्पीड को प्लस कर दिया गया है। तो ये चेंजेस आप सभी को कैसा कुछ लगा है आप लोग बताना जरूर comment सेक्शन में comment करके। तो आगे बढ़ते वीडियो में एंड बात कर लेते हैं अगला चेंजेस के बारे में जिसको किया गया है चार्ज बस्टर के अंदर। अब ये जो चार्ज बस्टर गन स्किन है इसको गेम के अंदर भाई यूज होता है कि नहीं होता है मुझे तो नहीं पता, शायद बहुत सारे प्लेयर इसको यूज ऐसे ही नहीं करता है, लेकिन जो चेंजेस इस बार किया गया है शायद इसके बाद इसको कोई यूज ही नहीं करेगा। बात करें चेंजेस क्या कुछ किया गया है, इसके अंदर आपको पंद्रह परसेंट रेंज कम मिलेगा और मैगाजीन में वन एमओ को इंक्रीज किया गया है, मतलब कि अभी चार्ज बस्टर के अंदर कितना बुलेट लगता है ये आप लोग बताना comment सेक्शन में। अगर सात आठ बुलेट लगता है तो उसमें और एक बुलेट आप लोग आगे से ज्यादा लगा पाओगे। मैगाजीन को वन प्लस किया गया है। अब रेंज जितना माइनस है पंद्रह परसेंट, यानी कि सिंगल रेंज से भी ज्यादा माइनस कर दिया गया है चार्ज बस्टर के अंदर। देखा जाए ये गेम के अंदर यूज बहुत कम होता है जब किसी के पास कुछ बढ़िया शॉटगन का स्किन ना हो, और खास करके टूर्नामेंट में जहां पर गन स्किन का एट्रीब्यूट बिल्कुल काम नहीं करता वहां पर चार्ज बस्टर बहुत काम में आता है। बाकी इन गेम के अंदर तो भाई ये यूज बहुत कम होता है। खैर ये कुछ चेंजेस था अपने वेपन के अंदर, लेकिन हाँ कुछ और भी वेपन एडजस्टमेंट है जो कि मैं इस वीडियो के अंदर कवर नहीं कर रहा हूँ क्योंकि मैं फिर अदर चेंजेस को कवर नहीं कर पाऊंगा। नेक्स्ट टाइम पे यानी कि कल के वीडियो के अंदर मैं कुछ और भी आप लोग को वेपन एडजस्टमेंट बताऊंगा। तो आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं कुछ इन गेम चेंजेस के ऊपर। तो अपना जो नेक्स्ट चेंजेस किया गया है वो है सोलो रिवाइवल सिस्टम के बारे में। गाइस आप लोग जब भी आगे से बी आर रैंक में सोलो में गेम प्ले करोगे तो आप लोग को प्लेन के ऊपर कुछ इस तरीके से क्यूब्स देखने को मिलने वाले हैं और ये सब सजावट के लिए नहीं दिया गया है, ऐसा नहीं है कि भाई ये सिर्फ डेकोरेशन का है।
जब भी आप लोग सोलो में आगे से मर जाओगे तो आपको नया रिवाइवल सिस्टम देखने को मिलने वाले हैं। आप लोग को एक जगह पर उतार दिया जाएगा जहां पर आपको बहुत से न्यू क्यूब्स देखने को मिलेंगे। जैसे कि आप लोग यहाँ पर देख पा रहे हो, काफी सारे यहाँ पर रंग बिरंगे आपको क्यूब देखने को मिलेंगे और इन क्यूब को आपको जो है फोड़ना है ऊपर दिए गए टाइम के अनुसार। अगर आप लोग इस क्यूब को फोड़ देते हो तो आप लोग जो है डायरेक्टली अपने गेम में फिर से रिवाइव होकर आ सकते हो। बेसिकली ये एक न्यू सोलो रिवाइवल सिस्टम है, क्योंकि भाई देखो सोलो में अभी के टाइम पे रिवाइव होता है बस पांच सेकंड के अंदर हम जो है अपने गेम में फिर से वापस आते हैं, तो टाइम ज्यादा जाता नहीं है, लेकिन आगे से थोड़ा सा गेम को और ज्यादा इंटरेस्टिंग बनाया जाएगा और इस तरीके से आप लोग जो है फिर से इन गेम के अंदर लैंडिंग कर पाओगे क्यूब्स को फोड़ने के बदले में। खैर आगे बढ़ते हैं, तो अब हम बात करेंगे कुछ अपकमिंग न्यू वॉइस कमांड के ऊपर, लेकिन हाँ वहां पर मैं अपना बात नहीं करूंगा, आपको बस वॉइस कमांड सुनाऊंगा क्या कुछ न्यू वॉइस कमांड को ऐड किया जाएगा। अभी के टाइम पे वॉइस कमांड के रूप में हमको ये देखने को मिलता है फॉलो मी, एनिमी स्पॉटेड। अब सब कुछ तो मुझे याद नहीं है, लेकिन हाँ नेक्स्ट में और भी काफी सारे न्यू वॉइस कमांड आपको सुनने में मिलने वाले हैं। यहाँ पर मैं वीडियो को लगा देता हूँ, आप लोग सुनते रहिए क्या कुछ नया वॉइस कमांड आपको मिलेगा।
Help me! Stay enemy here. Tons of people here. I'm flanking. Safe here. Help me up. Enemies low on health. Stall them. Hold up. I'm coming. I'm low on health. I'll cover you. Enemies helping up. Watch out for grenade. Spread out. I'll rush first. Cover me. Enemies coming. Take cover.
Follow me. Enemy spotted afar. Enemy at revival. Sniper alert! Shotgun alert!
I'm full health.
अब गाइस को आप लोग को तीन पार्ट में नया नया वॉइस कमांड देखने को मिलने वाले हैं। आज आपको मैं पहला पार्ट सुनाया हूँ, कल या फिर परसों आपको मैं दूसरा पार्ट सुनाऊंगा और इसके एक दिन बाद आपको मैं तीसरा पार्ट सुनाऊंगा, क्योंकि इस बार बहुत सारे न्यू वॉइस कमांड को ऐड किया गया है। अगर सब कुछ मैं एक ही साथ में सुनाऊंगा तो भाई वीडियो बहुत ज्यादा लंबा हो जाएगा। वैसे गाइस एक चीज मैं क्लियर कर दूं, जितना सारे वॉइस कमांड आपको मैं सुनाया हूँ, अगर आप लोग चाहते हो तो इन सारे वॉइस कमांड को एक साथ में अपने गेम के अंदर ऐड कर सकते हो, और अगर चाहते हो कि भाई मुझे सारे वॉइस कमांड नहीं चाहिए, जो मैं चाहता हूँ सिर्फ वही हमको मिले, तो आप लोग जो है उसको खुद से कस्टमाइज करके यानी कि अपने मन मुताबिक चूज करके भी उनको गेम के अंदर सेट कर सकते हो। जो भी होगा इसको मुझे चेंजेस काफी बढ़िया लगा है, नया वॉइस कमांड को दिया गया है। आगे से जो माइक ऑफ करके गेम प्ले करते हो आपको बहुत सारी चीजें मिलेगी जो कि आप लोग मुंह से बोलना चाहते हो, लेकिन आगे से उनको गेम के अंदर ऐड कर दिया जाएगा, तो आपको माइक ऑन करके फिर बोलने की जरूरत नहीं है। तो ये कुछ नया चेंजेस किया गया है, कैसा लगा है आप लोग को बताना जरूर comment सेक्शन में comment करके। अब आओ गाइस यहाँ पर वीडियो में आगे बढ़ते हैं, बात करेंगे अपकमिंग न्यू इवेंट्स के बारे में और मैजिक क्यूब अपडेट के बारे में। गेम के अंदर ओबी फोर्टी अपडेट के बाद बहुत सारे बेहतरीन आपको नया नया इवेंट देखने को मिलने वाले हैं। ट्रैप रैप का इवेंट है, एनिवर्सरी इवेंट है एंड उसी के स्पेशल जो गेम के अंदर एक इवेंट हमको दिया है, ब्लू प्रिंट से मैजिक क्यूब का फ्रेगमेंट्स मिला है, तो जिस कारण से मैजिक क्यूब के अंदर हम लोगों को कुछ कमाल के बंडल्स नजर आएंगे और इतना कमाल का है देखकर आप लोग खुश हो जाओगे। तो आप गाइस को फिलहाल के टाइम पे हमको मैजिक क्यूब के अंदर जो बंडल्स देखने को मिला है वो ज्यादा कुछ बढ़िया नहीं है एंड सही बताऊं तो भाई ये एक्सचेंज के लायक नहीं है, लेकिन अपकमिंग टाइम पे करने वाले और न्यू चार बंडल्स को ऐड कराएंगे जो कि आज तक कभी भी अपने मैजिक क्यूब स्टोर के अंदर नहीं आया था। ये पहली बार है जब इतने सारे बढ़िया बंडल को यानी कि फोर बंडल्स को मैजिक क्यूब के अंदर ऐड किया जाएगा। वीडियो के स्टार्टिंग में आपको मैंने कहा था कि बीस बंडल आएंगे। अब जो बीस बंडल में ये चारों बंडल है ये बिल्कुल नया बंडल है और बाकी का जो बारह पंद्रह बंडल है वो सब आएगा बहुत पहले का, यानी कि वो मैजिक क्यूब के अंदर आज से पहले भी तीन चार बार बैक आ चुका है, तो वो कोई रेयर बंडल नहीं है, तो मैं उसको रिव्यू करा के टाइम बर्बाद नहीं करने वाला। जैसे वो गेम के अंदर आ जाएंगे आप लोग उसको तो यूज करने वाले हो नहीं और ना ही उसको आप लोग एक्सचेंज करने वाले हो। बाकी यहाँ जो बंडल्स इस बार ऐड होगा उसका रिव्यू गाइस आप लोग यहाँ पर देख पा रहे हो। आपको यहाँ पर मैं फोर बंडल्स का रिव्यू करने वाला हूँ। बंडल देखने पर काफी बढ़िया बढ़िया है, बहुत सारे ओल्ड बंडल को इस बार मैजिक क्यूब के अंदर भी ऐड किया जाएगा। लेकिन हाँ वो सारे आपको मैं पहले ही बोला हूँ, बहुत बार मैजिक क्यूब स्टोर के अंदर आ गया है, जिस कारण से मुझे लगता नहीं कि भाई आप लोग उन बंडल को परचेस करने वाले हो। जो यहाँ पर फोर बंडल्स का मैं रिव्यू कराया हूँ, ये वाकई में देखने पर काफी बढ़िया है। फर्स्ट टाइम मैजिक क्यूब के अंदर आएगा, तो जिनके पास मैजिक क्यूब है इन्हीं बंडल को आप लोग एक्सचेंज करना, क्योंकि ये फोर बंडल्स इस बार आ रहा है। इसके बाद ये फिर से कब बैक आएगा ये कोई कंफर्मेशन नहीं है। जिनके पास एक भी मैजिक क्यूब है आप लोग उन चारों बंडल में से एक बेहतरीन बंडल को एक्सचेंज कीजिएगा। बाकी अगर आप लोग चाहते हो कि इसके अंदर मैं वीडियो बना दूं इसके ऊपर कि भाई चारों बंडल में से कौन सा बंडल आपको लेना चाहिए, कौन सा बंडल बेस्ट है, तो comment कीजिएगा, मैं उसके ऊपर भी वीडियो ला दूंगा। बाकी फिलहाल वीडियो में आगे बढ़ते हैं, बात करेंगे कुछ कमेंट्स के रिप्लाई के बारे में। सो बात करते हैं फर्स्ट comment के बारे में। सनी भाई रैम्पेज का बंडल रिटर्न कब आएगा एंड पोकर MP40 का कंफर्म डेट वगैरह कुछ आए तो उसके ऊपर सनी भाई कंफर्मेशन अपडेट दे दीजिए। देखो पोकर MP40 का डेट अभी तक कंफर्म नहीं हुआ है एंड रैम्पेज का जो इवोल्यूशन बंडल है उसका भी डेट अभी तक कंफर्म नहीं हुआ है। बल्कि देखा जाए किसी भी evo bundle का डेट कंफर्म नहीं हुआ है, कौन सा रिटर्न आएगा। अगर आगे जाके इन दोनों को ऊपर अपडेट्स मिलता है तो मैं दे दूंगा। नेक्स्ट comment देख लेते हैं, जो कि है तो सनी भाई लोल इमोट कब आएगा एंड जो चारों इवोल्यूशन बंडल है वो एक साथ में कब आएगा अपने evo vault event की तरह, जिसमें कि हमको चारों गन स्किन देखने को मिले थे, ऐसा करके इवेंट कब आएगा। कुछ टाइम पहले ही मैं बोला हूँ कि आपको ऐसा कुछ इवेंट के ऊपर अभी का टाइम पे लीक्स मेरे हाथ में नहीं मिला है, अगर आगे जाके लीक्स मिलेगा अपडेट के बाद तो आपको मैं दे दूंगा। एंड रही बात लोल इमोट, तो शायद ओबी फोर्टी अपडेट के बाद इसको स्टोर के अंदर फिर से ऐड कराया जा सकता है या फिर emote party event के थ्रू इसको बैक कराया जा सकता है। खैर नेक्स्ट comment देख लेते हैं। सनी भाई मैजिक क्यूब के अंदर क्या कुछ अपडेट्स देखने को मिला है उसके ऊपर अपडेट दो एंड अपना क्लास स्क्वाड रैंक के अंदर से भी क्या ग्लूवाल को रिमूव किया जाएगा। कल मैंने एक अपडेट दिया था कि बीआर रैंक के अंदर से ग्लूवाल को रिमूव कर दिया जाएगा क्योंकि नया ग्लूवाल मेकर आएगा, लेकिन सीएस रैंक के अंदर ग्लूवाल मेकर नहीं आएगा, जिस कारण से सीएस रैंक के अंदर से ग्लूवाल रिमूव नहीं होगा, उसके अंदर ग्लूवाल रहेगा। एंड मैजिक क्यूब अपडेट को ऑलरेडी आज के इस वीडियो के अंदर दे दिया हूँ। बाकी एक बात एंड में बोलना चाहूंगा, अभी तो भाई कमेंट्स बहुत कम आते हैं, लेकिन हाँ जिन लोगों ने comment की हो और उनका मैं यहाँ पर पिक नहीं कर पाया हूँ, डायरेक्टली उनको comment के अंदर मैं रिप्लाई दे दिया हूँ। सो जाके अपना comment एक बार जरूर चेक कीजिएगा। बाकी ये बात आप लोग जानते हो कि ये comment को हाईलाइट करके वीडियो के अंदर comment को शो करा के उसका रिप्लाई देना, ये सबसे पहले आपके लिए हम ही लेकर आए थे, यानी कि आपका सनी भाई लेकर आया था, लेकिन आज मेरे वीडियो से पर ही comment कम आते हैं। खैर देखो comment करना ये आपके ऊपर है, सो comment जरूर कीजिएगा। बाकी मेरा वीडियो आज का यहीं तक था, अगर आपको बढ़िया लगा तो लाइक कर देना, चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब कर देना, साथ ही में बेल आइकन को भी ऑल ऑप्शन पर सेट कर देना। मैं मिलता हूँ कल शाम को और एक न्यू वीडियो के साथ में, तब तक के लिए बाय।